GS news पर चल रहे प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में आज का सवाल, 24 मार्च को विश्व भर में किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? ए विश्व कैंसर दिवस, बी विश्व कालाजार दिवस, सी विश्व टीबी दिवस या डी विश्व हास्य दिवस। वीडियो को रोककर अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। साथ ही सब्सक्राइब करें हमारे जीएस न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिले नोटिफिकेशन तुरंत।
शिवानी विवाह भवन, 0 माइल NH 31 Naugachia. शादी विवाह, सालगिरह, रिंग सेरेमनी, जन्मदिन सहित किसी भी प्रकार के पार्टी फंक्शन एवं मीटिंग के लिए जरूर पधारें। 5300 वर्ग मीटर का हॉल ताकि आप अपने परिवार के साथ बैठकर ले आनंद। ग्लास मिरर वाल ताकि अंदर से लें बाहर के खूबसूरती का नजारा। पूर्णतया वातानुकूलित सभी आधुनिक सुविधाओं के साथ शिवानी मैरिज हॉल। संपर्क सूत्र 9931092632, 9534316464, 8406949533। Naugachia का सबसे सस्ता, सबसे अच्छा विवाह भवन।
भागलपुर नगर निगम के वार्ड पार्षदों ने नगर आयुक्त का किया घेराव। एक वर्ष बीत जाने के बावजूद भागलपुर नगर निगम के सामान्य बोर्ड की बैठक नहीं होने, गर्मी के दस्तक के साथ शहरी क्षेत्र में हो रहे भीषण जल संकट को देखते हुए नगर निगम के सभी डीप बोरिंग को चालू किए जाने सहित कई मांगों को लेकर नगर निगम के वार्ड पार्षदों ने नगर आयुक्त का घेराव किया। पूर्व उप महापौर डॉक्टर प्रीति शेखर के नेतृत्व में पार्षद संजय सिन्हा, हंसल सिंह, सोनू मोहम्मद असगर सहित दर्जन भर से ज्यादा पार्षदों ने लोगों की समस्याओं को दूर करने के लिए होने वाले नगर निगम के सामान्य बोर्ड की बैठक जल्द से जल्द बुलाए जाने और भीषण जल संकट को दूर करने को लेकर डीप बोरिंग चालू करने सहित नगर निगम के क्षेत्र के कई समस्याओं को लेकर नगर आयुक्त प्रफुल्ल चंद्र यादव का घेराव किया। इस दौरान नगर आयुक्त ने पार्षदों की सभी मांगों पर गंभीरतापूर्वक विचार करते हुए जल्द से जल्द कार्रवाई किए जाने का भरोसा भी दिया।
लगभग एक वर्षों से ऊपर का समय बीत जाने के बावजूद आज तक नगर निगम के इतिहास में पहली बार हुआ कि एक साल से ऊपर बीत गया और सामान्य बोर्ड की बैठक नहीं हो पाई है। जनता के समस्याओं से रोज रूबरू हो रहे हैं हमारे सम्मानित पार्षदगण, लेकिन उनके समस्या के समाधान करने के लिए वो कहाँ जाएं? बोर्ड की बैठक एक संवैधानिक प्रक्रिया के तहत उसमें सारी बातें होती हैं, चर्चाएं होती हैं, उसका अनुपालन होता है, तब जाकर जनता की समस्या का समाधान होता है। लेकिन यह दुर्भाग्यपूर्ण है, नगर निगम के इतिहास का यह काला दिवस है कि एक वर्ष बीत जाने के बावजूद भी अभी तक सामान्य बोर्ड की बैठक नहीं कराई जा पा रही है। इसके लिए आज हम सब लोगों ने नगर आयुक्त का घेराव किया है। हमने उनसे कहा है कि आप तुरंत सबसे पहले बोर्ड की बैठक को अविलंब कराएं। इसमें हम सब लोग जब तक बोर्ड की बैठक नहीं होगी तब तक बजट भी यहाँ पे पास नहीं होने दिया जाएगा। दूसरी बात, अभी पूरे नगर निगम क्षेत्र में गर्मी ने प्रवेश दस्तक दिया है और अभी से ही पानी के लिए हाहाकार मच रहा है। जनता सड़क पर उतरने के लिए मजबूर हैं, महिलाएं इधर से उधर भटक रही हैं पानी के लिए। लेकिन नगर निगम से कई बार बोलने के बावजूद भी जो 19 डीप बोरिंग हुए थे उसमें से आज भी लगभग दसों की स्थिति, कोई भी बोरिंग आज के डेट में चालू नहीं हो पाया है। पूछने पर बताया जाता है कि विद्युत कनेक्शन नहीं कराया गया है। तो आप ही से हम पूछना चाहते हैं, जनता ही मालिक है कि वो एक साल से ऊपर बीत जाने के बावजूद ऐसा कहाँ लिखा है कि विद्युत कनेक्शन के अभाव में बोरिंग नहीं चले और लोगों को पानी नहीं मिल पाए। इससे खराब, इससे ज़्यादा अकर्मण्यता कुछ हो नहीं सकता कि पानी रहते हुए लोग को हम पानी नहीं पिला पा रहे हैं। दूसरी बात, आप पूरे शहर में जाकर देख लें, यत्र तत्र जहाँ है कूड़ादानी जो है वो टूट फूट के पसरा हुआ है, कूड़ा सड़कों पर फैला हुआ है। नगर निगम में इस मद में पैसे होने के बावजूद भी सफाई उपकरण की खरीद नहीं हो पा रही है, ठेला नहीं खरीदा जा रहा है। हमारे जो सफाई कर्मी हैं वो मजबूर हैं।
इसलिए किए थे कि आज एक साल हो गया सामान्य बोर्ड की बैठक नहीं हो पाती है। अस्थाई समिति में सारे वार्ड के पार्षदों का कोई भी समस्या नहीं आ पाता है, जिसके कारण वार्ड का पार्षद अपनी बात, अपने वार्ड की समस्या नगर निगम तक पहुंचाने में असफल रहता है। सामान्य बोर्ड की बैठक में अपने वार्ड के समस्या को लेकर वार्ड पार्षद बोलता है। एक घटना परसों मेरे वार्ड में हुआ है, जिससे मैं काफ़ी विचलित हूँ और दुखी भी हूँ। मेरे वार्ड में केंद्रीय समिति शौचालय का जांच करने गया था, साफ सफाई से संबंधित। उसके साथ नगर निगम के सिटी मैनेजर साहब साथ में थे। मैंने सिटी मैनेजर साहब से कहा कि जब आप मेरे वार्ड में शौचालय की जांच करने आए हैं केंद्रीय समिति के साथ, तो कम से कम आप इसकी सूचना हमको पहले दे देते। इन्होंने हमको सूचना नहीं दिया। शौचालय इतना गंदा था जो शौचालय में घुसने लायक नहीं था, काफ़ी बदबूदार था।
8-10 मांगे हैं, जो जनहित से जुड़ा मामला है, कोई अलग मुद्दा नहीं है, उस पर हम लोग काम कर भी रहे हैं। इन लोगों की अपेक्षा, जनता की अपेक्षा इन लोग से भी ज़्यादा है, तो हम भी चाहते हैं जो समय पर रिजल्ट दें। चूँकि हम लोग 1-2 महीना पदाधिकारी नहीं रहने के कारण वित्तीय काम नहीं हो पाया, जिससे हमारी काम कुछ पीछे चली गई है। हम लोग का भरपूर प्रयास होगा जो यथाशीघ्र इस काम को क्रियान्वयन करें।
सर, सामान्य बोर्ड की बैठक की मांग,
देखिए, बहुत पहले से बहुत सारी बातें पहले थी, कोरोना काल था, बड़े बड़े काल थी जिसमें हम लोग एकत्र नहीं हो पाते थे। अभी स्थिति समान हुई, अभी भी पूर्णतः समान नहीं है। तो उसमें इसी बीच में, इसी समय में हम लोगों ने अभी मैं सीमा साहब जी से बात हुई तो हम लोग है एक सप्ताह के अंदर ही डेट तय कर लेंगे, सामान्य बोर्ड की बैठक जल्दी हो जाएगा।
उसके बाद बजट।
हाँ।
भागलपुर सलेमपुर बलुआ बाड़ी में बम विस्फोट, 3 बच्चे हुए घायल। भागलपुर के जगदीशपुर थाना क्षेत्र के सलेमपुर बलुआ बाड़ी में मंगलवार की देर शाम को हुए बम विस्फोट में 3 बच्चे गंभीर रूप से घायल हो गए। यह विस्फोट बच्चों के खेलने के दौरान हुआ। बच्चे खेलते हुए एक अर्धनिर्मित घर के बाउंड्री के अंदर चले गए और इसी दौरान बच्चे बम के संपर्क में आ गए, जिसके कारण बम फट गया। बम के विस्फोट होने से 3 बच्चे के घायल होते ही वहां कोहराम मच गया। बम से बच्चों के हाथ पैर, शरीर के अन्य भाग बुरी तरह से जख्मी हो गए। घायलों में 2 सगी बहनें व एक मौसेरी बहन है। घायलों में मोहम्मद शकील की पुत्री नबीला 8 वर्षीय, मारिया 3 वर्षीय एवं वादे लोगाए के मोहम्मद इमरान की पुत्री जोया 6 वर्षीय है।
को क्या मालूम ये हरामी है मेरे पे कांड करेगा, बर्बाद करेगा यहाँ।
ये बम के रखा था क्या?
हैं, बम रखा था भुट्टो
बम के रखा था? उसका पिताजी का नाम?
शोएब,
ये बढ़िया आदमी है कि तो चोर चुक्कड़ है?
वो तो बेचारा बहुत जन्नती था, वो खालू तो कभी समझ आता था।
नहीं नहीं, जो बम रखा था वो कैसा बॉस है ना?
वो बॉस है, एक नंबर का बॉस, बॉस एसपी पुलिस सब जानता है, वो बॉस नामी है, नामी बॉस है ना, भुट्टो बॉस।
ठीक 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 है। आप जो है कि आपका बच्चा दोनों का नाम क्या क्या है, फिर से एक बार बताइए।
नबीला सबिहा, एक ठो बहन बेटी का जोया।
ठीक।
नवगछिया में भूमिगत जल स्तर की पदाधिकारियों की टीम ने की जांच। नवगछिया भूमिगत जल का जल स्तर नीचे चले जाने की संभावना पर जिलाधिकारी के निर्देश पर बुधवार को एसडीओ अखिलेश कुमार, पीएचईडी विभाग के कार्यपालक अभियंता अजीत कुमार एवं सहायक अभियंता विकास कुमार ने अनुमंडल के विभिन्न पंचायतों में जाकर भूमिगत जल का जल स्तर जांच किया। इस दौरान पदाधिकारियों की टीम ने बिहपुर के बभनगामा, मिल्की एवं सोनवर्षा पंचायत के मध्य मांगन बाबा स्थान, बिहपुर सत्संग मंदिर एवं हरिओम मध्य विद्यालय के चापाकल के जल स्तर का माप किया। पीएचईडी विभाग के कार्यपालक अभियंता अजीत कुमार ने बताया कि फरवरी माह में इस इलाके में भूमिगत जल का स्तर 8 से 10 फीट पर था, लेकिन मार्च माह में इस क्षेत्र का जल स्तर 15 से 20 फीट पर चला गया। इसको लेकर विभाग को लगा कि एकाएक इतना जल स्तर नीचे कैसे गया, इसकी जांच की गई। उन्होंने बताया कि जांच के दौरान पाया गया कि बीते वर्ष विलंब से बाढ़ आने के कारण पानी का जमाव अधिक समय तक रहा, इस कारण फरवरी माह तक जल स्तर ऊपर था। उन्होंने बताया कि वर्तमान में बभनगामा में 20.6 फीट, मांगनपीर दरगाह के पास 21.2 फीट, बीहपुर सत्संग मंदिर प्रांगण में 20.10 फीट एवं हरिओम मध्य विद्यालय में 19.4 फीट भूमिगत जल स्तर है, जो सामान्य है।
सुंदरम अहुना मटन, बिहार का सुप्रसिद्ध एवं पूर्वी चंपारण का नॉनवेज टेस्ट अब आपके शहर नवगछिया के सुंदरम अहुना मटन में। हांडी मटन एवं चिकन के विभिन्न एवं बेहतरीन स्वाद के लिए सुंदरम का तीसरा ब्रांच आपके लिए तैयार है। सुंदरम अहुना मटन, नवगछिया स्टेशन चौक, राजेंद्र कॉलोनी मोड़, नवगछिया। नव वर्ष 2021 पर अहुना मटन एवं चिकन की खरीदारी पर भारी छूट पाने के लिए जरूर पधारें। संपर्क सूत्र 8603493747। खाने में चाहिए टेस्ट तो सुंदरम है बेस्ट।
रंगरा कब्रिस्तान विवाद दोनों पक्षों की सहमति से हुआ समाप्त। दोनों पक्षों की मौजूदगी में सीओ एवं थानाध्यक्ष ने कब्रिस्तान का किया डिमार्केशन। 11 पिलर 1 अप्रैल से होगी घेराबंदी। रंगरा प्रखंड के रंगरा गांव में स्थित कब्रिस्तान की घेराबंदी को लेकर वर्षों से चले आ रहे विवाद का समाधान प्रशासन एवं स्थानीय ग्रामीणों के सहयोग से कर लिया गया है। इसको लेकर एसडीओ अखिलेश कुमार एवं एसपी सुशांत कुमार की निगरानी में बुधवार की रंगरा सीओ एवं थानाध्यक्ष मेहताब खां एवं दोनों पक्षों के लोगों की मौजूदगी में कब्रिस्तान की घेराबंदी के लिए डिमार्केशन कर पिलर गाड़ा गया। इससे पूर्व मंगलवार को अनुमंडल कार्यालय में एसडीओ अखिलेश कुमार ने दोनों पक्षों को बुलाकर रंगरा कब्रिस्तान विवाद को समाप्त करने की दिशा में पहल की। इस दौरान रंगरा सीओ एवं रंगरा थानाध्यक्ष भी मौजूद थे। दोनों पक्षों ने विवाद को समाप्त करने में अपनी सहमति दी। दोनों पक्षों की सहमति के उपरांत बुधवार को दोनों पक्षों के लोगों के साथ सीओ और थानाध्यक्ष ने कब्रिस्तान का निरीक्षण किया। निरीक्षण के बाद कब्रिस्तान का डिमार्केशन कर पिलर गाड़ा गया। नवगछिया अनुमंडल पदाधिकारी अखिलेश कुमार ने बताया कि दोनों पक्षों के लोगों के सहयोग से वर्षों से चले आ रहे इस विवाद को समाप्त किया गया। दोनों पक्षों ने जिस तरह से समाधान की दिशा में पहल की, ये सराहनीय है। उन्होंने कहा कि 1 अप्रैल से कब्रिस्तान की घेराबंदी भी आरंभ कर दी जाएगी। वहीं कब्रिस्तान के वर्षों से चले आ रहे विवाद का स्थायी समाधान होने पर स्थानीय लोगों ने पुलिस और प्रशासनिक पदाधिकारियों की इस पहल की सराहना की। मोहम्मद शमशेर एवं मोहम्मद अस्कर, अधिवक्ता गौतम, सेवानिवृत्त फौजी अशोक सिंह सहित स्थानीय लोगों ने प्रशासन की इस पहल की सराहना की। लोगों ने कहा कि वर्षों से चल रहे इस विवाद का समाधान समाज के लिए बड़ा कार्य है। मालूम हो कि रंगरा कब्रिस्तान की घेराबंदी को लेकर पिछले 6 दशक से विवाद चलता आ रहा था। इस दौरान विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होती रहती थी। विधि व्यवस्था को लेकर कई बार वरीय पुलिस और प्रशासनिक पदाधिकारियों को वहां पर कैंप करना पड़ा था। विवाद के समाधान होने से रंगरा के ग्रामीणों में खुशी व्यक्त कर प्रशासन को बधाई दी। नवगछिया एसडीओ ने बिहपुर के 2 विद्यालय का किया निरीक्षण। दोनों विद्यालय के 4 शिक्षक अनुपस्थित, एक दिन का वेतन काटा, पूछा स्पष्टीकरण। नवगछिया एसडीओ अखिलेश कुमार ने बुधवार को बिहपुर प्रखंड के बभन गामा मध्य विद्यालय एवं हरिओ मध्य विद्यालय का औचक निरीक्षण किया।
निरीक्षण के दौरान दोनों ही विद्यालय के प्रधानाध्यापक एवं दोनों विद्यालय के एक एक सहायक शिक्षक अनुपस्थित पाए गए। एसडीओ अखिलेश कुमार ने बताया कि बबन गामा मध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक निरंजन कुमार शर्मा विद्यालय में नहीं पाए जाने पर उपस्थित शिक्षक से जानकारी ली गई तो उनके द्वारा रजिस्टर दिखाया गया। रजिस्टर में ये अंकित किया गया था कि mega soft final paper BRC पहुंचने जाऊंगा, इसलिए विद्यालय से अनुपस्थित रहूंगा। इस दौरान विद्यालय के प्रभार में शिक्षक रंजन कुमार ठाकुर रहेंगे। शिक्षक से पूछा गया कि बीआरसी कहाँ है, तो बताया गया कि प्रखंड मुख्यालय परिसर में है। इस संदर्भ में बिहपुर बीडीओ को बीआरसी भेजकर जांच कराई गई तो पाया गया कि निरंजन शर्मा वहां पर नहीं आए थे। इसके साथ ही विद्यालय की एक शिक्षिका साधना कुमारी भी बिना किसी सूचना के अनुपस्थित थी, जबकि हरिओम माध्य विद्यालय के प्रधानाध्यापक विष्णुकांत शर्मा एवं शिक्षक मोहम्मद शमसीर आलम अनुपस्थित पाए गए। एसडीओ में कहां थे अनुपस्थित पाए गए। शिक्षकों का एक दिन का वेतन अवरुद्ध करते हुए स्पष्टीकरण पूछा गया।
नवगछिया में अब बैनर फ्लैक्स हाथों हाथ पाएं, सुंदर और आकर्षक डिजाइन व क्वालिटी के साथ। अवतार फ्लैक्स हाई स्कूल के सामने पोखर के नजदीक नवगछिया। Mobile number 7766987733। Panchayat चुनाव 2021 में बम्पर ऑफर और डिजिटल प्रिंट के लिए जरूर पधारें। अवतार फ्लैक्स हाई स्कूल के सामने पोखर के नजदीक नवगछिया।
डोलबज्जा भाजपा ग्रामीण मंडल ने की बैठक। बुधवार को नौगछिया भाजपा ग्रामीण मंडल के शक्ति केंद्र कदवा दियारा, खैरपुर कदवा व डोलबज्जा में पंचायत शक्ति केंद्र अध्यक्ष सुबोध सिंह, पंकज जायसवाल व पंकज जायसवाल की अध्यक्षता में एक बैठक की आयोजित की गई, जिसमें आगामी 6 अप्रैल को पार्टी की स्थापना दिवस, 14 अप्रैल को बाबा भीमराव अंबेडकर की जयंती, 28 अप्रैल को प्रधानमंत्री के मन की बात की कार्यक्रमों व हर पंचायत में बूथ कमेटी के विस्तार को लेकर चर्चा की गई। वहीं बैठक में नौगछिया भाजपा जिलाध्यक्ष विनोद मंडल, नौगछिया भाजपा ग्रामीण मंडल अध्यक्ष बबलू चौधरी, जिला पार्षद नंदनी सरकार, किसान मोर्चा जिला अध्यक्ष देवनारायण सिंह, प्रखंड महामंत्री आदित्य सुभाषित सहित कई अन्य उपस्थित थे।
नवगछिया में भाकपा माले नवगछिया ने नीतीश सरकार के खिलाफ मनाया धिक्कार दिवस। नवगछिया अमर शहीद मुंशी शाह चौक पर भाकपा माले ने लोकतंत्र की रक्षा के लिए धिक्कार दिवस मनाया। अमर शहीदों मुंशी चौक पर सभा को संबोधित करते हुए जिला सचिव कामरेड बिंदेश्वरी मंडल ने कहा कि शहीद आजम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव के शहादत दिवस पर सर्वोच्च लोकतांत्रिक संस्था में लोकतंत्र की हत्या कर दी गई। उन्होंने कहा कि रक्षा करने के लिए आम आवाम को आगे आना होगा। किसानों, मजदूरों, छात्रों, नौजवानों के खिलाफ हो रहे हमले और उनके खिलाफ प्रतिवाद करने वालों को दमन करने के लिए विशेष पुलिस काला कानून लाया है, जिसका विरोध करना होगा। सभा में एपवा नेत्री रेणु देवी, निरंजन भारती, राधेश्याम रजक, मोहन यादव, सूर्यनारायण यादव, लालचंद मंडल, मनोज शर्मा, विमलेश मंडल, दिनेश यादव नेतृत्व कामरेड रामदेव सिंह ने किया।
10वीं 12वीं पास बच्चों के लिए सुनहरा अवसर, रहना खाना पढ़ना बिल्कुल free. MS college of education and consultancy के द्वारा अन्य राज्यों में पढ़ने का मौका। BA, BTech, BCA, BBA, polytechnic में ले नामांकन। आदर्श थाना के सामने राज कॉम्प्लेक्स नवगछिया। संपर्क सूत्र 8873973680, 8228956905 या रजिस्टर्ड करें mswtbihar.com पर।
विधानसभा में गूंजा नरकटिया बांध में स्विच गेट बनाने का मुद्दा, जनता में हर्ष। विधानसभा के प्रश्नकाल में बिहपुर विधायक कुमार इंजीनियर शैलेंद्र के द्वारा नारायणपुर से नरकटिया तक हजारों एकड़ के फसल बरसात में डूब जाती है, जिसको लेकर किसान आत्महत्या करने को मजबूर हो जाते हैं। इसको लेकर बांध में स्विच गेट बनना बहुत ही आवश्यक है। विधायक के इस प्रश्न पर भाजपा प्रखंड अध्यक्ष प्रभुनंदन चौधरी, भाजयुमो रूपेश कुमार रूप सहित कई अन्य ने विधायक के इस जनहित मुद्दे को सदन में उठाने के लिए बधाई दी है। बीहपुर सूफी संत की मजार पर पहली चादर कायस्थ परिवार की है चढ़ती। बीहपुर प्रखंड के मिल्की गांव स्थित दाता मांगन शाह रहमतुल्लाह अलैह की शान निराली है। इसके रहमत का करिश्मा अब जारी है। उनके मजार पर एक चुटकी मिट्टी से लोगों की मुरादें पूरी होती है। इलाके में इन्हें पीर बाबा कहकर उनके प्रति आस्था बताते हैं, उनकी इबादत करते हैं। यहाँ सालाना उर्स पर हिंदू कायस्थ परिवार से पहले चादर पोशी की जाती है। यहाँ के बड़े बुजुर्गों का कहना है कि जब स्वर्गीय लाल बहादुर मजूमदार को हत्या के मामले में कोलकाता हाईकोर्ट से दे दी गई फांसी की सजा से अपनी रूहानी ताकतों से बचा लिया था, उनके निधन पर कानून गांव ने उन्हें मिट्टी दी थी और उनके सालाना उर्स पर उनकी चादर पोशी हिंदू कायस्थ परिवार के लोगों के द्वारा किया जाता है। वहीं बताते चलें कि पिछले वर्ष कोरोना महामारी के चलते मेला नहीं लग पाया था। इस दरगाह पर हर साल अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मेला लगता आ रहा है। मशहूर सूफी संत पीर हजरात दाता मांगन शाह रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स 30 मार्च से शुरू होगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। मेला भी सजाया गया है। उर्स इंतजामिया कमेटी के सदर मोहम्मद अमजद अली, नायब सदर मोहम्मद इरफान आलम सहित कई अन्य ने बताया कि उर्स की पहली चादर पोशी बीहपुर कायस्टोला के उज्जवल कुमार दास व परिवार 30 मार्च को रात 12:05 पर करेंगे। इसके बाद दूसरी चादर पोशी बीहपुर अंचलाधिकारी बिहार सरकार की ओर से की जाएगी।
कोमल होटल, स्टेशन चौक, नवगछिया। नवगछिया का मटन स्पेशलिस्ट, शुद्ध शाकाहारी एवं मांसाहारी भोजन का उत्तम व्यवस्था। मीट, मुर्गा, मछली, अंडा सहित सादा भोजन, रोटी, चावल, पनीर, तड़का, दही, कोल्ड ड्रिंक, ठंडा इत्यादि उपलब्ध है। होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें 9934622095। मटन स्पेशलिस्ट नवगछिया का कोमल होटल।
होली और शबे बारात को लेकर नवगछिया थाने में शांति समिति की बैठक। नवगछिया थाने में होली और शबे बारात को लेकर नवगछिया थाने में शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता नवगछिया थाना अध्यक्ष शैलेश कुमार ने की। बैठक में होली और शबे बारात त्योहार को शांतिपूर्ण संपन्न कराने को लेकर चर्चा की गई। बैठक में उपस्थित शांति समिति के सदस्यों ने कहा कि नवगछिया शहर में लगभग 5 जगहों पर होली के अवसर पर होली का दहन किया जाएगा, जिसमें बड़ी ठाकुरबारी, Bal Bharati school, professor colony, Naya Tola Shiv मंदिर, राजेंद्र कॉलोनी, श्रीपुर व तेतरी और पकड़ा गांव में भी होली का दहन किया जाता है। इस अवसर पर नवगछिया सर्कल इंस्पेक्टर मार्कंडे सिंह, नवगछिया अंचलाधिकारी विश्वास आनंद, नवगछिया नगर पंचायत अध्यक्ष प्रतिनिधि प्रेम सागर उर्फ डब्ल्यू यादव, जदयू नेता जिला अध्यक्ष वीरेंद्र सिंह, चंदेश्वरी सिंह निषाद, ज्ञानसक सिंह, दीपक कुमार वार्ड पार्षद फिरोज आलम, विवेकानंद मंडल, मोहम्मद सद्दाम, मोहम्मद मोइनुद्दीन व अन्य कई लोग मौजूद रहे। नामांकन के पहले दिन अध्यक्ष पद पर 3 एवं महासचिव पद पर 5 प्रत्याशियों ने भरा पर्चा। नवगछिया बार एसोसिएशन चुनाव को लेकर बुधवार से नामांकन की प्रक्रिया आरंभ हो गई। नामांकन के पहले दिन विभिन्न पदों के लिए कुल 31 प्रत्याशियों ने अपना नामांकन दाखिल किया, जिसमें अध्यक्ष पद से 3 प्रत्याशी में अधिवक्ता जय नारायण यादव, राकेश कुमार चौधरी, विमल कुमार त्रिवेणी ने नामांकन दाखिल किया। महासचिव पद पर 5 प्रत्याशी में अधिवक्ता सुरेंद्र नारायण मिश्र, अनुज कुमार चौधरी, नीरज कुमार झा, अखिलेश कुमार, भूप नारायण सिंह ने नामांकन दाखिल किया है। जबकि उपाध्यक्ष पद पर 2 प्रत्याशी अधिवक्ता विमल कुमार सिंह एवं चंद्रभानु सिंह, सहायक सचिव पद पर अधिवक्ता श्यामल किशोर, कोषाध्यक्ष पद पर अधिवक्ता सतीश चंद्र झा, संयुक्त सचिव पद पर अधिवक्ता नंदलाल यादव, कुंदन कुमार चौधरी, उदयकांत कुमार, अंकेक्षक पद पर हिमांशु कुमार, पुस्तकालय समिति पद पर विमल प्रसाद सिंह एवं ओम प्रकाश झा, वरीय कार्यकारिणी सदस्य पद पर वरीय अधिवक्ता किशोर कुमार झा, राजेश पोद्दार, परमानंद शाह, सुभाष चंद्र ठाकुर, निगरानी समिति में अधिवक्ता मनोज कुमार, कार्यकारिणी सदस्य में अधिवक्ता कृष्णदेव राय, दिगंबर यादव, उमेश कुमार गुप्ता, रविंद्र कुमार, ललन कुमार मंडल एवं धर्मेंद्र कुमार ने नामांकन दाखिल किया। निर्वाचित पदाधिकारी अधिवक्ता रामजी मिश्रा ने बताया कि गुरुवार की संध्या 4 बजे तक प्रत्याशियों का नामांकन दाखिल किया जाएगा।
कदवा पुलिस ने 2 शराबियों को गिरफ्तार कर भेजा जेल। मंगलवार की रात पकड़ा टोला कदवा में शराब पीकर हंगामा कर रहे 2 शराबियों को कदवा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी थानाध्यक्ष भूपेंद्र कुमार ने किया है। एएसआई संजय कुमार ने बताया कि गिरफ्तार दोनों शराबी मधेपुरा जिले के चौसा थाना क्षेत्र अंतर्गत सिंधिया टोला लौवा लगाम निवासी जामुन राय के बेटे तपेश राय व महेश्वर राय के बेटे विकास राय हैं, जिसे बुधवार को न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है।
10वीं 12वीं पास बच्चों के लिए सुनहरा अवसर, रहना खाना पढ़ना बिल्कुल free. MS college of education and consultancy के द्वारा अन्य राज्यों में पढ़ने का मौका। BA, BTech, BCA, BBA, polytechnic में ले नामांकन। आदर्श थाना के सामने राज कॉम्प्लेक्स नवगछिया। संपर्क सूत्र 8873973680, 8228956905 या रजिस्टर्ड करें mswtbihar.com पर। कोमल होटल, स्टेशन चौक, नवगछिया। नवगछिया का मटन स्पेशलिस्ट, शुद्ध शाकाहारी एवं मांसाहारी भोजन का उत्तम व्यवस्था। मीट, मुर्गा, मछली, अंडा सहित सादा भोजन, रोटी, चावल, पनीर, तड़का, दही, कोल्ड ड्रिंक, ठंडा इत्यादि उपलब्ध है। होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें 9934622095। मटन स्पेशलिस्ट नवगछिया का कोमल होटल। खुल गया, खुल गया आवासीय school of excellence, Phuldobi Gerabari, Katihar, near Vasantik Navratra मंदिर, राजपूत मंदिर। CBSE पाठ्यक्रम पर आधारित 25 दिसंबर से नामांकन प्रारंभ है। कक्षा प्री नर्सरी से 8वीं तक। रहने खाने पढ़ने सहित कंप्यूटर एवं अंग्रेजी स्पोकन की विशेष व्यवस्था। संपर्क करें रणवीर कुमार झा 8051550121, AK Jha 9472833513। Naugachia में अब बैनर फ्लैक्स हाथों हाथ पाएं। सुंदर और आकर्षक डिजाइन व क्वालिटी के साथ अवतार फ्लैक्स, हाई स्कूल के सामने, पोखर के नजदीक, नवगछिया। Mobile number 7766987733। Panchayat चुनाव 2021 में बम्पर ऑफर और डिजिटल प्रिंट के लिए जरूर पधारें। अवतार फ्लैक्स, हाई स्कूल के सामने, पोखर के नजदीक, नवगछिया। सुंदरम अहुना मटन, बिहार का सुप्रसिद्ध एवं पूर्वी चंपारण का नॉनवेज टेस्ट अब आपके शहर नवगछिया के सुंदरम अहुना मटन में। हांडी मटन एवं चिकन के विभिन्न एवं बेहतरीन स्वाद के लिए सुंदरम का तीसरा ब्रांच आपके लिए तैयार है। सुंदरम अहुना मटन, नवगछिया, स्टेशन चौक, राजेंद्र कॉलोनी मोड़, नवगछिया। नव वर्ष 2021 पर अहुना मटन एवं चिकन की खरीदारी पर भारी छूट पाने के लिए जरूर पधारें। संपर्क सूत्र 8603493747। खाने में चाहिए टेस्ट तो सुंदरम है बेस्ट। पानी विवाह भवन, 0 माइल NH 31, Naugachia. शादी विवाह, सालगिरह, रिंग सेरेमनी, जन्मदिन सहित किसी भी प्रकार के पार्टी फंक्शन एवं मीटिंग के लिए जरूर पधारें। 5300 वर्ग मीटर का हॉल ताकि आप अपने परिवार के साथ बैठकर ले आनंद। ग्लास मिरर वॉल ताकि अंदर से लें बाहर के खूबसूरती का नजारा। पूर्णतया वातानुकूलित सभी आधुनिक सुविधाओं के साथ शिवानी मैरिज हॉल। संपर्क सूत्र 9931092632, 9534316464, 8406949533। Naugachia का सबसे सस्ता, सबसे अच्छा विवाह भवन।